Welcome back बच्चों। आज हम लोग food and health chapter two class five science के जो रेस्ट टॉपिक थे वो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। Before going to start the new topic let's remind memorize what we have done in the previous video. तो सबसे पहले हम लोग हम लोगों ने पढ़ा था balanced diet के बारे में, है ना। तो ये balanced diet होता क्या है? Our food contain nutrients like carbohydrate, protein, fat, vitamins, minerals and roughage and water. So अगर ये ये सब क्या है और these are all are the food nutrients. अगर कोई भी खाना में ये सभी न्यूट्रिएंट्स एंड राइट अमाउंट में प्रेजेंट हो then this is called balance diet, ठीक है ना। Now balanced diet में क्या क्या चीज़ हम लोगों ने देखा था? Carbohydrate, protein, fat, vitamins, mineral, roughage, water. तो कार्बोहाइड्रेट क्या होता है? एनर्जी गिविंग फूड्स होते हैं, है ना। ये हमें एनर्जी देते हैं टू वर्क एंड प्ले, ठीक है। और प्रोटीन जो होता है ये वो हमें हेल्प करते हैं ग्रो करने के लिए, हमें बढ़ने के लिए, ठीक है। Next is fat. Fat is also energy giving food और वो हमें एनर्जी जो होते हैं ज़्यादा देते हैं, किससे? कार्बोहाइड्रेट से, ओके। तो जितने भी ऑयली फूड्स हैं ना, जिसमें ऑयल है, फैट्स है, घी हो गया, ये ये जो है ये सब क्या है? फैट्स हैं, है ना। ऑयल, बटर, घी, ये विटामिन्स एंड मिनरल्स जो होते हैं वो हमें कहाँ से मिलते हैं? फ्रेश वेजिटेबल्स एंड फ्रूट से मिलते हैं। और this is very important for keeping our body fit and healthy, ठीक है। रफेज हम लोगों ने क्या पढ़ा था? रफेज के बारे में हमने पढ़ा था कि ये fibrous part of the food है और it help to get rid of undigested food, मतलब खाने की पचाने में बहुत हेल्प मिलती है इससे, ठीक है ना। साथ ही साथ हम लोगों ने देखा था कि करेक्ट पोस्चर, पोस्चर क्या होता है? Correct posture, the position in which we hold our body when we sit, stand and move. हम अपने बॉडी पार्ट्स को किस तरह से रखते हैं जब हम बैठते हैं, चलते हैं या खड़े रहते हैं, है ना। तो इसी को क्या बोलते हैं? body posture बोलते हैं। और correct posture give a graceful appearance. अगर हम पोस्चर सही रखेंगे तो हमारा जो बॉडी का शेप साइज होगा बहुत अच्छा होगा, ठीक है। And it also improves the flexibility of our joints. जो जॉइंट्स है ना, जॉइंट की फ्लेक्सिबिलिटी को भी ठीक करता है, इम्प्रूव्स करता है। साथ ही साथ हमने देखा था कि नेक्स्ट हमने देखा था नेक्स्ट पेज में कि इनफ रेस्ट, जो पर्याप्त मात्रा में आराम भी हमें ज़रूरी होती है, है ना, क्योंकि आराम से हमें क्या होता है, हमारा बॉडी को हम फ्रेश फील करते हैं और हम लोग एक्टिव हो जाते हैं, है ना, रेडी हो जाते हैं, रेडी टू वर्क अगेन, ठीक है। तो इसीलिए हमें पर्याप्त मात्रा में आराम भी लेना चाहिए। और साथ ही साथ आराम लेने से क्या होता है, हमारा जो बॉडी का जो रिपेयर का वर्क होता है वो भी उस टाइम में होता है, इसीलिए हमें पर्याप्त मात्रा में आराम लेना चाहिए। नेक्स्ट था diseases. हमने diseases के बारे में दो तरह के डिजीज़ पढ़ा था, एक है communicable disease and another is non communicable disease. तो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ में हमने क्या पढ़ा था, हमने पढ़ा था कि those disease which do not pass from one person to another person, मतलब पेशेंट से हेल्दी पर्सन तक किसी भी तरह से नहीं फैलता है, ऐसा डिजीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़। जैसे पहला हो गया नाइट ब्लाइंडनेस, है ना, beriberi, scurvy, rickets, goitre, anaemia, है ना, and this much. So these, uh, these diseases are called uh, this uh, non-communicable disease. Next था communicable disease, those disease which um, transfer from one person to another person, मतलब एक पर्सन से दूसरे पर्सन में जो बीमारी फैलती है, ऐसा डिजीज को हम लोग क्या बोलते हैं, कम्युनिकेबल डिजीज बोलते हैं, है ना। तो कम्युनिकेबल diseases जो होते हैं ये कौन फैलाता है, these are spread by microbes और जर्म्स। इसको कौन फैलाता है, माइक्रोब्स, छोटे छोटे जो सूक्ष्म जीव होते हैं उसी को हम लोग माइक्रोब्स बोलते हैं या जर्म्स बोलते हैं, जैसे बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, वायरस, यही फैलाते हैं, है ना। तो ये किस तरह से फैलाते हैं, कफिंग से, स्पीटिंग से, स्नीजिंग से, ठीक है। आ, और ये हमारे बॉडी में कैसे इंटर करते हैं, थ्रू नोज, माउथ और with contaminated food and water. साथ ही साथ वो आइस से भी हमारे बॉडी में इंटर कर सकते हैं। और, और एक चीज़ कि वो बॉडी में अगर कोई कट्स हो उसके थ्रू ही, थ्रू भी वो बॉडी के अंदर इंटर कर सकते थे, कर सकते हैं। तो देखते हैं बैक्टीरियल डिजीज़ के बारे में। Bacterial disease, bacteria cause disease like plague, है ना। ये एक रैट, रैट का जो बॉडी में एक फ्लीस होता है, एक तरह का बोल सकते हो, एक तरह का कीड़ा होता है, ये फैलाता है कौन, प्लेग। ट्यूबरक्लोसिस, जिसको हम लोग टीबी बोलते हैं, मुख से ब्लड आता है कफिंग के साथ, that is tuberculosis. Typhoid, high fever होता है हम लोगों को सुबह शाम, है ना, ठंड लगती है, that is typhoid. Pneumonia, जो सांस लेने में तकलीफ होती है, कफ एंड कोल्ड, लंग्स में बहुत ज़्यादा कफ भर जाना, that is pneumonia. And meningitis, जिसको दिमागी बुखार बोलते हैं, है ना, वो होता है meningitis. Next is protozoa. Protozoa cause disease like malaria and amoebic dysentery, ठीक है। And next is viruses. So viruses cause diseases like common cold, polio, chicken pox, measles, some of which in which this disease spread are discuss below. तो देखते हैं अब नया टॉपिक आज का क्या है कि डिजीज़ किस तरह से स्प्रेड हो रहा है, ठीक है। तो उसके बारे में हम लोग जानते हैं। तो देखो पहला क्या है, थ्रू डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, है ना। So many diseases like the common cold, chicken pox, measles, ringworm, whooping cough, scarlet fever spread through direct contact, either through clothing or other article used by the sick, sick person. तो डायरेक्ट कंटेक्ट में क्या होता है, डायरेक्ट छूना, किसी को, पेशेंट को छूना, हेल्दी पर्सन जब उसके टच में जाता है ना, तो ये इस इसको बोलते हैं डायरेक्ट कंटेक्ट। तो जैसे ये डिजीज़ लाइक कॉमन कोल्ड हो गया, चिकन पॉक्स हो गया, मीजल्स हो गया, रिंगवर्म हो गया, वूपिंग कफ हो गया, स्कारलेट फीवर हो गया, ये डायरेक्ट कंटेक्ट से फैलते हैं, आइदर थ्रू क्लोथिंग, या तो कपड़े से, या कोई भी ऐसा चीज़ जिसने पेशेंट छुआ है और फिर उसे कोई हेल्दी पर्सन छूते हैं तो उसको टच करते हैं तो उसमें फैल सकता है ये disease. Next is through infected food and water. Diseases like typhoid and cholera, diarrhoea, polio, jaundice spread by eating infected food and drinking polluted water. तो इन्फेक्टेड food एंड वाटर क्या होता है, ऐसा खाना और पानी जिसमें क्या हो कि वो साफ ना हो, प्योर ना हो, उसमें कुछ डिजीजेज हो, है ना, इम्प्योर वाटर हो, तो ऐसा पानी पीने से भी क्या होता है कि disease like typhoid, cholera, diarrhoea, polio, jaundice फैलता है। Flies and cockroach carry germs from sewers and contaminate our food and water. तो क्या होता है कि ज़्यादातर ये कैसे फैलता है कि जो हाउस फ्लाई होते हैं, ये सब जो होते हैं ना फ्लाइज, ये और कॉकरोच, ये ये लोग इन, इन ये क्या करते हैं कि ये सीवर्स मतलब गंदे नाली, गंदे पानी, नाली, यहाँ भी बैठते हैं, गंदे जगह भी बैठते हैं, और साथ ही साथ कहाँ बैठते हैं, हमारे खाने पे भी बैठते हैं ना। तो इस तरह से वो क्या होते हैं कि उसके बॉडी में जब वो गंदे जगह पे बैठते हैं तो उसके गन उसके बॉडी में जर्म्स चिपक जाते हैं, है ना, और जब वो खाना पे बैठते हैं तो फिर वो ट्रांसफ़र हो जाते हैं इस तरह से जर्म्स। तो इस तरह से वो हमारे food को और वाटर को कंटामिनेट करते हैं। Handling of food with dirty hand and lack of proper sanitation are the main causes of pollution of food and water. अगर हम खाना बनाते समय क्लीनलीनेस मतलब सफाई का ध्यान नहीं देखेंगे, गंदे हाथों से, है ना, आ, काम करेंगे, गंदे बर्तन में काम करेंगे तो क्या होगा, सब्जी या खाने को अच्छी तरह से पकाने से पहले धोएंगे नहीं तो ये क्या होगा, इस तरह की डिजीज फैलेगी through food and water. Milk from disease cow can also be the source of infection. मतलब अगर गाय के दूध होता है ना, गाय के दूध को भी हमें क्या करना चाहिए, पहले अच्छी तरह से उबाल लेना चाहिए, क्योंकि अगर गाय को कोई डिजीज़ हो गया है, बीमारी हो गया है, है ना, वो इन्फेक्टेड है, अगर उनका दूध हम भी पियेंगे तो उसका दूध अगर हम पियेंगे तो क्या हो जाएगा, हमारे बॉडी में भी आ सकता है वो। इसीलिए पहले उसे बॉईल कर लेना है अच्छी तरह से, then उसके बाद हमें यूज करना है। Next topic is through air we breathe. Germ that cause uh, disease like chickenpox, whooping cough, diphtheria, new, uh, influenza and scarlet present in the discharge from the nose and the mouth of the patient. तो जब हम लोग, uh, ये नाक साफ करते हैं ना, या छींकते हैं मुख, मुख से, हम जब बोलते हैं तो मुख से जो कुछ निकलती है, ड्रॉपलेट्स निकलती है, तो ये सब डिजीज़ जो है वो वहाँ से फैलता है, जैसे chicken pox, whooping cough, diphtheria, influenza, scarlet fever. The this diseases can spread through sneezing. Sneezing मतलब ये diseases कैसे फैलते हैं, स्नीजिंग मतलब छींकना, ठीक है। नेक्स्ट पेज में चलते हैं हम लोग। एंड कफिंग, कफिंग मतलब खांसना। When germs are passed from one person to another through the air, और ये diseases एयर से पास करते हैं। जब हम लोग छींकते हैं या खांसते हैं तो हमारे मुख से, और ये कहाँ से एयर में जाते हैं और एयर से दूसरे इन्फेक्टेड पर्सन के बॉडी के अंदर चले जा सकते हैं। Through insect diseases like malaria, yellow fever, plague, dengue, kala-azar are caused by the blood sucking insects like mosquito, fleas, bugs and sand flies. ठीक है ना। तो कुछ कुछ diseases जो होते हैं ना उसको कौन फैलाते हैं, इंसेक्ट्स फैलाते हैं, जैसे मलेरिया को मॉस्किटोज फैलाते हैं, येलो फीवर, प्लेग को रैट फैलाते हैं, तो इस तरह से डेंगू को भी मॉस्किटो फैलाते हैं, कालाजर्स है ना, ये जितने भी है ये सब जो ये है, जितने भी डिजीज है ये सब इंसेक्ट्स फैलाते हैं, ठीक है। देखो in 1994 a large number of people in, of people in parts of Maharashtra and Gujarat suffered from plague caused by the bat of rat fleas. Rat बोले थे ना, रैट फ्लीज जो रैट के बॉडी पे जो एक तरह का इंसेक्ट होता है, ये इंसेक्ट क्या करता है कि हमें आ, किस तरह की बीमारी, प्लेग फैलाते हैं। और लार्ज नंबर इन 1994 में बहुत सारे लोग मारे गए थे महाराष्ट्र और गुजरात में because of this plague. Similarly dengue fever is quite, हर साल हम लोग सुनते हैं कि दिल्ली में, महाराष्ट्र में बहुत लोग डेंगू से मर जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये डेंगू जो कहाँ कौन फैलाते हैं, मच्छर फैलाते हैं, है ना, एडिस मॉस्क्यूटो जो होता है वो फैलाते हैं। मलेरिया, Next is malaria. Malaria is cause by protozoan which is also carried by the female Anopheles mosquito. Malaria भी जो है वो मॉस्क्यूटो, फीमेल एनोफिलिस मॉस्क्यूटो जो होता है वो फैलाता है। तो जब वो ये फीमेल क्या दिया है देखो यहाँ, when the female mosquito bites a person suffering, तो जब कोई फीमेल एनोफिलिस बैक्टीरिया ऐसे व्यक्ति को काटता है जिसे मलेरिया की बीमारी ऑलरेडी है, तो वो जो जर्म्स होते हैं ना, वो प्रोटोजोआ जो होता है, जर्म्स जिसको बोलते हैं, वो मॉस्क्यूटो के बॉडी में चला जाता है। और वही मॉस्क्यूटो फिर अगर किसी हेल्दी पर्सन के को काटता है तो वो ट्रांसफ़र कर कहाँ हो जाता है, हेल्दी मॉस्क्यूटो से हेल्दी पर्सन तक ट्रांसफ़र हो जाता है। तो इस तरह मलेरिया के डिजीज़ ट्रांसफ़र होता है through insect bite, that is female Anopheles mosquito. Next topic is through carrier. Some diseases are spread by healthy person of germ. Means कभी-कभी जो होता है ना, हम लोग का, हम, अ, हम लोग, अ, भी ह्यूमन बॉडी भी क्या होता है, जर्म्स को फैलाते हैं। जैसे ये एड्स होते हैं, एड्स जो होता है वो, अ, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में, अ, फैलता है, ठीक है। और कुछ कुछ ऐसे भी डिजीज़ होते हैं ना, जैसे यहाँ देखो क्या दिया है, some diseases are spread by healthy, uh, person, uh, of, uh, healthy carriers of, sorry, some uh, diseases are spread by healthy carrier of germs. A healthy person may carry germs of typhoid, cholera, dysentery in his, such a person usually does not suffer from the disease. कुछ कुछ लोग होते हैं ना, उसके, उसके बॉडी में डिजीज़ आ गया है, हेल्दी है और डिजीज़ आ गया है, लेकिन उसके अंदर का जो इम्यूनिटी पावर है ना, इतना ज़्यादा होता है कि डिजीज़ उसमें कोई अफेक्ट उसके बॉडी को नहीं करता है। लेकिन हम लोग क्या कर सकते हैं, कैरियर बन सकते हैं, हमारा डिजीज़ जो होगा वो, अ, दूसरे तक हम फैला सकते हैं। तो हेल्दी पर्सन भी कभी-कभी क्या होता है कि, अ, कि डिजीज़ को फैलाता है, ठीक है। तो, अ, थ्रू कैरियर्स, हम लोग कैरियर्स का काम करते हैं। किस कैरियर्स को? डिजीज़ को फैलाने के काम करते हैं, कैरी करने का काम करते हैं। The next topic जो है देखो क्या है, प्रिवेंशन ऑफ कम्युनिकेबल डिजीज़। तो प्रिवेंशन ऑफ कम्युनिकेबल डिजीज़, अ, क्या होता है कि हम diseases से कैसे बचा जाए। कम्युनिकेबल डिजीज़ जो है, जैसे ये कोरोना हो गया है ना, अ, ये तो ये डिजीज़ से कैसे बचा जाए, कम्युनिकेबल डिजीज़ है ना ये सब, तो इससे कैसे, अ, बचा जाए। तो germs of certain disease stay on article like clothing, comb, towels, toys used by the used by a patients. All such article including the linen, uh, linen and clothing must be disinfected or boiled to kill the germ. The floor and the wall of the room must be sprayed with a with a disinfectant. मतलब जो भी चीज़, ऐसा कोई भी चीज़, चाहे वो क्लॉथ्स हो, कॉम्ब हो, ट्रॉवेल्स हो, टॉयज हो, है ना, क्लोथिंग हो, कोई भी चीज़ हो, बेडशीट हो, कोई भी चीज़ हो जो पेशेंट ने यूज किया है, है ना, और उस पेशेंट को कोई डिजीज़ है या कम्युनिकेबल डिजीज़ है स्पेशली, तो ऐसा चीज़ को हमें क्या करना चाहिए, डिसइनफेक्ट करना चाहिए पहले, ठीक है ना। या उस चीज़ को अगर हम बॉयल कर सकते हैं तो बॉयल करके उस जम्स को किल कर देना चाहिए। हर रोज़ जो है फ्लोर को, वाल्स को क्या स्प्रे विथ डिसइनफेक्टेंट से स्प्रे करना चाहिए, ठीक है। Uh, all cases of infecti-, infectious disease must be reported to the civic authority so that precautions, uh, can be taken to prevent their spread in the area. अगर कोई infectious disease फैल गया है आसपास में तो जो सिविक अथॉरिटी है, जो, uh, हमारे आसपास में जो लोकल अथॉरिटी है, उनको तुरंत सूचना देना चाहिए और, uh, कम्युनिकेबल डिजीज़ से बचने के लिए अपना उपाय सोचना चाहिए, ठीक है। Uh, Children suffering from any communicable disease should stay away from school till they are fully recovered. ठीक है ना, अगर चिल्ड्रन में कोई कम्युनिकेबल diseases हो गया है तो हमें स्कूल से दूर रहना चाहिए, स्कूल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि हमारा जो डिजीज़ है वो दूसरे बच्चों तक, हमारे फ्रेंड्स तक पहुँच सकते हैं। Progress in the field of medicine and immunization, uh, help, have helped us to get rid of many diseases. Uh, we should, uh, make effort to prevent the, uh, breeding of germs, uh, that is personal and environment cleanliness, prevent the breeding of germs. Destruction of mosquito and their breeding ground is the best solution of protection from these, uh, dreadful diseases, है ना। तो आजकल मेडिकल फील्ड में बहुत सारा प्रगति होने के कारण और इम्यूनाइजेशन, इम्यूनाइजेशन मतलब होता है हमें जो वैक्सीन के देते हैं ना, वैक्सीन, इसी को, अ, ये इम्यून सिस्टम को हमें, अ, दुरुस्त करता है, इसी को इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम बोलते हैं। इसके कारण तो हमें बहुत सारे डिजीज़ से हम लोग बच जाते हैं, क्योंकि हम लोग, अ, वैक्सीन ले लेते हैं पहले से ही, इम्यून, है ना। तो we should make effort to prevent the breeding of germs. तो हमें ऐसा उपाय करना चाहिए ताकि मच्छर जो है वो, अ, ब्रीड ही ना कर सके, मतलब, अ, अंडा ना दे सके और अंडा से, अ, वो, न, छोटे-छोटे लार्वा निकल ही ना सके, ठीक है ना। और हमें कि-, इसके लिए क्या करना है, हमें जो आसपास जो, न, पर्सनल और इन्वायरमेंटल क्लीननेस है वो, अ, देखना पड़ेगा। जो, अ, हमें अपने खुद को पर्सनल मीन्स हमें अपने, अ, खुद को भी साफ़ सफाई का ख्याल देखना है, साथ ही साथ जो इन्वायरमेंटल है मतलब आसपास जो है उसको भी साफ़ सफाई का ध्यान, अ, पूरा, अ, ध्यान रखना पड़ेगा। Destruction of mosquito and their breeding ground is the best solution for protection from this. तो मॉस्किटो से जनरेटेड या हाउस फ्लाइज से जनरेटेड जितने भी, उम, डिजीज़ है ना, उसके लिए हमें क्या करना है, जहाँ पे वो, उम, ब्रीडिंग करते हैं, जहाँ पे वो अंडा देते हैं, है ना, लार्वा बड़े होते हैं अंडा से, तो ऐसे जगह को पूरा, अ, डिस्ट्रक्शन करना है, मतलब ख़त्म कर देना है। तो देखते हैं मेथड ऑफ प्रिवेंशन में क्या दिया है। Houses should be airy and open. हमारा घर में, घर कैसा होना चाहिए, एरी, हवादार और खुला होना चाहिए। फ्रेश एयर, अ, and sunlight are natural disinfectant, ठीक है ना। फ्रेश एयर और सनलाइट है ना, ये प्राकृतिक रूप से डिसइनफेक्टेंट का काम करते हैं, मतलब ये कीटाणु को मारते हैं, ठीक है। Mattresses, linen and clothes should be expose to sunlight from time time to time. हमारे घर में जो मैट्रेसेस होते हैं, कपड़े होते हैं, बेडशीट होते हैं, है ना, जो भी चीज़ है जिसको हम लोग धूप में दे सकते हैं तो उसको टाइम टू टाइम धूप में देना चाहिए, सनलाइट में देना चाहिए। इससे क्या होता है कि diseases ख़त्म होते हैं। A supply of clean and germ free water for drinking and cooking is essential for health. हमें साफ, चाहे पीने के लिए पानी हो या खाना बनाने के लिए साफ जर्म फ्री पानी को यूज करना चाहिए। Impure water should be boiled for about ten to fifteen minute and then stored in clean and covered container. पानी अगर शुद्ध नहीं है, है ना, तो उसे क्या करना चाहिए, अगर प्योर नहीं है तो उसे इम्प्योर सॉरी <clears throat> या उसे प्योर बनाने के लिए क्या करना चाहिए, उसे बॉईल करना चाहिए कम से कम टेन से फिफ्टीन मिनट तक, और उसके बाद उसको अच्छी तरह से स्टोर करके कवर करके रख देना चाहिए। Water filter can also be used for purifying water. Water filter भी हम लोग यूज कर सकते हैं वाटर को प्योरीफाई करने के लिए। बॉयल नहीं कर सकते हैं तो वाटर आजकल आर ओ आ जाता है ना अच्छे क्वालिटी का, तो आर ओ यूज कर सकते हैं to purify the water instead of boiling. Chlorination is the way of purifying huge quantity of drinking water. अगर मान लो बहुत पानी की खपत हो रही है तो वहाँ क्या होगा कि लाइक आर ओ से काम नहीं बनेगा ना, तो उसके लिए क्या करना पड़ता है कि वाटर टैंक में ही थोड़ा सा क्लोरीन मिला दिया जाता है, तो जितने भी जर्म्स होते हैं ना ये क्लोरीन उसको मार देता है। तो chlorination is the way of purifying huge quantity of drinking water. Germs in the milk are killed by pasteurization. तो पेस्चराइजेशन क्या होता है कि जो milk is heated at high temperature, जो दूध होता है ना, दूध को बहुत हाई टेम्परेचर पे हीट किया जाता है for at least half an hour, कम से कम आधे घंटे के लिए, और उसके बाद क्विकली उसको जल्दी से कूल कर देना पड़ता है, है ना, जल्दी से उसको ठंडा कर दिया जाता है। This kill harmful bacteria. तो सडनली हाई टेम्परेचर पे गर्म करना और फिर उसको आ, आ, जल्दी जल्दी ठंडा कर देना, इससे क्या होता है कि बैक्टीरिया मर जाते हैं, तो एक भी बैक्टीरिया बचता नहीं है। This process को हम लोग क्या बोलते हैं, पेस्चराइजेशन बोलते हैं, है ना। Breeding of flies must be prevented in and or near your house as they pollute your food and water and act as a carrier of disease, ठीक है ना। तो breeding of flies must be prevented in and near your house as they pollute our food and water. तो हमने बोला ना जो हाउस फ्लाइज है उसको ऐसे जगह को नष्ट कर देना है जहाँ पे हाउस फ्लाई पलते हैं, बड़े होते हैं, अंडे देते हैं, उसके लार्वा बनते हैं, तो ऐसे जगह को ख़त्म कर देना है, क्योंकि ये हाउस फ्लाई जो है ये नंबर वन एनिमी होता है हमारा। मॉस्किटोज जो होता है ये ह्यूमन का सेकंड टॉप एनिमी होता है। तो हाउस फ्लाई और मॉस्किटो को ब्रीडिंग जो प्लेसेस है उसको डिस्ट्रक्ट कर देना, उसको ख़त्म कर देना है, ठीक है। Room should be wire screen, have wire screen, मतलब हमारे दरवाज़ा और <coughs> साथ ही साथ जो विंडो होता है ना, विंडो में जब मॉस्किटो नेट्स ज़रूर लगा होना चाहिए, है ना। जो नेट लगाते हैं ना, नेट लगाना चाहिए ताकि मॉस्किटोज घर के अंदर या हाउस फ्लाई नहीं आ सके। तो नेक्स्ट टर्न द पेज, देखते हैं क्या है नेक्स्ट पेज में। Toilet and bathroom should be cleaned and disinfected regularly. Toilets और बाथरूम को अच्छी तरह से साफ रेगुलरली करना चाहिए, है ना। To stop the mosquitoes, breeding of mosquitoes, water must be allowed to not be allowed to stagnant. मतलब थमा हुआ पानी, रुका हुआ पानी कहीं भी आस पड़ोस में है तो उसको न ख़त्म कर देना चाहिए, उसे भर देना चाहिए, है ना। उसको थमा हुआ पानी को रखना नहीं है आसपास में, क्योंकि वो वहाँ पे मॉस्किटोज ब्रीड करते हैं। Mosquito lay egg in standing water, जहाँ थमा हुआ पानी होगा वहाँ मॉस्किटो ब्रीड करते हैं, मतलब अपना अंडा देती है वो, ठीक है। To destroy mosquito larva the surface of water in tank and pond should be spread with oil. जो आसपास अगर कोई ऐसा जगह है जहाँ थमा हुआ पानी है, अगर उसको हम नष्ट नहीं कर सकते हैं, उस पानी को ठीक से हटा नहीं सकते हैं, तो उसमें क्या करना है, ऑयल, थोड़ा सा ऑयल लेके स्प्रे कर लेना है ताकि वो मॉस्किटो जो लार्वा है वो ख़त्म हो जाए, है ना, मर जाए। यूज अ मॉस्किटो नेट और मॉस्किटो रिपेलेंट एट, रात में सोते समय में मॉस्किटो नेट या मॉस्किटो रिपेलेंट जैसे गुड नाइट है ना, मैक्सो, ये सब चीज़ लगाना चाहिए, इसको मॉस्किटो रिपेलेंट बोलते हैं। Kitchen must be rid of all insect, हमारे जो किचन होगा किचन में भी कोई इंसेक्ट्स की का एंट्री नहीं होना चाहिए। Floor must be swept every day, kitchens का जो फ्लोर है, हमारे घर का जो फ्लोर है रोज़ साफ होना चाहिए। Drain must be kept covered, जो किचन का ड्रेन है या आसपास के जो ड्रेन है वो सब क्या होना चाहिए, एकदम कवर्ड होना चाहिए। Now next is, next topic is vaccination. Vaccination is another way of protecting our self by acquiring immunity against certain disease. तो वैक्सीनेशन क्या होता है, टीकाकरण, जिसको हम लोग टीका बोलते हैं, है ना, टीकाकरण होता है। तो इसमें क्या होता है कि ये हमें वैक्सीन दिया जाता है और वैक्सीन देने से क्या होता है, हमारी बॉडी में और उस डिजीज़, पर्टिकुलर डिजीज़ से लड़ने के लिए क्या होती है कि एक रोग प्रतिरोधक क्षमता, जिसको हम लोग इम्यूनिटी बोलते हैं, वो आ जाती है, ठीक है ना। These are vaccines.
Now available किस किस तरह की वैक्सीन बाज़ार में पाया जाता है, like diphtheria, cholera, typhoid, tetanus, polio, measles, mumps, meningitis, hepatitis और भी कुछ तरह की जो वैक्सीन है बाज़ार में, मार्केट में पाया जाते हैं। Pulse polio is the immunization campaign established by the government of India in 1994 to eradicate polio by. तो पल्स पोलियो प्रोग्राम सभी लोग जानते हैं, जो बच्चे लोगों को पोलियो की जो खुराक दी जाती है ना, दो बूंद ज़िंदगी के लिए, है ना, वही that is pulse polio programme. ये 1994 में गवर्नमेंट ने शुरू किया था, इंडियन गवर्नमेंट ने, और वो अभी तक चल रहा है। बीच बीच में देखते हैं ना, हर पाँच साल से छोटे के बच्चे को, है ना, पोलियो का ये ड्रॉप पिलाया जाता है, ठीक है। This campaign prove to be successful and the incidence of polio decrease dramatically. और इस पल्स पोलियो प्रोग्राम के कारण इंडिया में, इंडिया में अब पोलियो का जो नंबर है बहुत कम हो गया है। We must get our self vaccinated as a protection against this. हमें वैक्सीन अगर, वैक्सीन अगर अवेलेबल है आसपास में तो ज़रूर वैक्सीन लगा लेना चाहिए, और जो छोटे बच्चे को तो वैक्सीन लगाना ही चाहिए। These are national programme to eradicate communicable disease. तो वैक्सीन से हम किस तरह के डिजीज़ से बच सकते हैं? ज़्यादातर कम्युनिकेबल डिजीज़ से बच सकते हैं। If you take care of our self and our surrounding we stay healthy. तो हम लोगों ने क्या सीखा इससे? That we can if you take care of our self, अगर हम अपनी सुरक्षा खुद से कर सकते हैं, हमारी देखभाल है ना, केयर हम ठीक से करते हैं तो, और हमारे आसपास सराउंडिंग की देखभाल करते हैं, ठीक से कर लेते हैं, तो क्या होगा, हम लोग हेल्दी रह सकते हैं, स्वस्थ रह सकते हैं। तो इस चैप्टर से हमने सीखा कि prevention is better than cure, है ना, मतलब बीमारी लगने ही क्यों दे, है ना, लगने ही क्यों दे, that is the better way बचने के लिए। लग जाने के बाद उसे ट्रीट करने से, है ना, तो अच्छा है कि हमें बीमारी लगे ही नहीं। तो इसीलिए बोला गया है कि prevention is better than cure, है ना। सावधानी बरते ताकि हमें बीमारी ना लगे, कोई डिजीज़ ना लगे, है ना। Thank you. I hope you have understood this, uh, chapter. Now in the next video I will, uh, or slide I will send the question answer. Thank you.